अलो प्रेरumo फ्रेंट लेगे हम जा रहे हैं गोमने कार में बैण कर जा रहे हैं हम दीदी और मैं उनके बच्चे है और मेरी बडि दीदी की भी बच्चे हैं तो हम गोमने जा रहे हैं और ये मेरा बाञ जाए सोरी मतलब भांजाई है दीदी का लड़का और यह मेरी बेटी है बड़ी दीदी की लड़की कैप लगाए बैठी आप देख सकते हैं और व्यू बहुत अच्छा आ रहा था तो इस वज़े से थोड़ा सा मतलब लोकेशन की बीडियो बना लें तो बहुत अच्छा लग रहा से गर्मी बहुत थी और देखें बहुत ही प्यारा पहाड था अवड़ी लोकेशन था तो यह अनुमार भारक लोकेशन अब इस समय हमाएं नन्नी दुनिया घूमने आएं घूमने आप देख सकते हैं यहां पे मतलब की मद्ध परदेश सतना लगता है जिला तो कर्भी चि निकल गया है और यह पार्क है मतलब इसकूल है तो इसकूल में यह नन्ही दुनिया है मतलब ऐसे लोकेशन ऐसे मतलब सिल्मेंट के जियो जन्तु बने हुए हैं आप देख सकते हैं आगे आपको दिखांगी देखें यह मतलब हरा कलर का बढ़िया पानी भरा हुआ है यूँ अकेले ही वीडियो सूट कर रही थी अकेले ही वीडियो तो देखें यहां पर वह पीछे साहब हां थी बना हुआ है चिता सेर बहुत से जानवरे हैं जो बने हुए थे सिल्मेंट के बने हुए है लेकि रियल लग रहा है बहुत अच्छा लग रहा था मुझे यहां सेर है यहां पर मैं अकेले केले वीडियो सूट कर रहे थी आगे भी मतलब की देखिए सेर बैठा हुँ बहुत सारे बहुत रियल लग रहा था रियल में चुएंगे तक नहीं यह देखिए कोई वीडियो तो हमारा सूट नहीं कर रहा था आपके पीछे हाथ थी वगेरा है आप देख सकते हैं तो कोई वीडियो सूट करने वारा नहीं था तो मैं अकेले ही वीडियो सूट कर रहे थे यह पीछे मेरी दीदी है दिकरभी में आया थे दीदी लोग ने करवाया था किर्तन बठवाया थे तो भंडा रहा था तो इस वज़े से अचानक मुझे दीदी क यहां जाना पड़ा और वीडियो नहीं सूट कर पाई मैं तो देख सकते हैं बस बीच में ही वीडियो सूट कर ली दीदी रोक लिये थे कि आज रुकी रहो तो घूमने चलेंगे तो इसी वज़े से घूमने आये हैं तो देख से आपने सिल्मिंट के जानवर जीव जंत त खाऊंगी स्कूल है बच्चों का स्कूल है ननी दुनिया है तो यहां सोचे थोड़ा घूम लेते हैं फिर चलेंगे तो आज गूमने आये याद देख सकते हैं पूरा लोकेशन अब भंडारे में आये तो दीदी रोक ली थी बोड़े थी अब रुकी रहो अब घूम लो थोड़ा बहुत फिर चली जाना अभी कौन से दिकत है इसलिए फिर सोचा थोड़ा घूम ही लेते हैं तो मैंने वीडियो बना लिया आपको दिखाने के लिए थोड़ा यादगार रहेगी कोई वीडियो सूट करने वालत है नहीं यहीं मेरी बेटी है अब देख सकते हैं संब मतलब फोटू वीडियों में लगे हैं कोई एक दूसरे की हेल्फ नहीं कर रहा है कोई नहीं वीडियो शुट कर रहा है मैं दोकान ऑन रहा ही मैंया सूट कर लिया तो देख सकते हैं पूरा स्कूल ही था पास तक्सा बच्चों का तो यहां बहुत ही अच्छा लग रहा है बहुत ही प्यारा लोकेशन है बहुत अच्छा बना हुआ है यह देखिए बच्चों के अभी तो चुट्टिया चल रही है वैसे गर्मी की चुट्टी है तो यह सीमिंग फूल है तो यहां पर पाली नहीं भरा हुआ है अभी क्यों के भी चुट्टी चल रही है तो यहां पर कुछ जंप और नहीं होता है वैसे सूखा पड़ा हुआ है बस हो गया और कुछ नहीं यहां पर देख सकते हैं आप कैसे मतलब यह गूफा है वही प चीज है अच्छा लागेगा इसलिए मैं घूमते गूमते गई अकेले और कुछ अकेले मतलब बहुत मेहनत पड़ जाता है खुद की वीडियो बनाओ फिर लोकेशन की वीडियो बनाओ कोई हेल्फ वाला तो है नहीं अकेले खुछ से बना रहे हूं कोई और यहां पर है बहुत अच्छा लगा है थोड़ा बहुत पीछे सब यहां सिर्वेंट के जॉन और बने कहते हैं यह इनननी दुनिया है बच्चों की दुनिया है यह बच्चों के लिए यह सब बनाया गया है यह स्कूल है एक प्रकार का तो मद्प्रदेश लगता है सतना सतना जीला ल देख लेते थे कि बुद्धी आईगे मतलब दिमाग बढ़ेगा किताब दबा लेते थे और देख नहीं है बहुत लोग ऐसे कि होगे यहां पर देख सकते हैं यहां पर यह वी यह सिमिंग फुल यहां पर तो आपको दिखाई चुके है फहले और यह दीदी के लड़का है यहां पर चितरों गहरे मैं बाहने गू मी थी बहुत अच्छा लग रहा था मुझे सच में बहुत प्यारा लगा मुझे यहां का लोकेशन यहां है आप यह मेरी दीदी खड़ी हुई है आप देख सकते हैं पूरा लोकेशन यहां पर जूला लगो जूला में तो बनता ही नहीं था जूलते मैं थोड़ा से बैटे हूं लेकिन थोड़ा से जूला जूल पाए हूं जाता नहीं क्योंकि अकेले थी कोई वीडियो सूट करने वालाद था ने है आप सूचरहें, यह बार बार यह वार यह को बीडियो शूट करने वालाद क्या करने या पॉइन साम पकले कि ऌन Là अरे शी आसले पर भाकिद इल्ध पूलों चैता जूला था मतलब नीचे से टायर लगा हुआ था थोड़ा बैठने के लिए अपने वीडियो देखा होगा जहां मेरी डीदी रहती है तो वहां को जूला बहुत ही अच्छा था जूलते थोड़ा बनता था सिमिंग पूल तो मैं आपको दिखाई चुकी हूँ अभी और दिखाएंगे याप मैंने थोड़ा से एक वीडियो सूट किया है वीडियो मैंने अप्लोट किया है अपने देखा ही होगा इस्टाग्राम में तो फ्रेंड अचारक त्यारी बन गई थी दीदी कि यहां कह रहे से भंडा रहा है तो अचारक त्यारी बन गए थी तो मैं वीडियो नहीं सूट कर पाई थी बस बीच से वीडियो मैंने चालो कर दिया वे वैसे तो वीडियो मुझे नहीं बनाना तो नहीं करना था तो देखे हमने सगले हार घूम लिया अब जा रहे घर बस मैंने आपको अच्छी जगे जाना है आपको अभी नहीं बताएंगी वीडियो में ही बताएंगी जब वीडियो आएगा तो खुद ही आपको पता चल जाएगा अभी तो यहां घूम रहे हैं यहां को बहुत ही अच्छा लोकेशन आ रहा है तो मैंने थोड़ा से वीडियो देखे कि इत आप लोकेशन देख सकते हैं तो इसलिए मैंने वीडियो स्टार्ट कर दिया है तो आप देख सकते हैं सब लोक बैठें यह बहुत ही अच्छा लग रहा था सच में और वाम अच्छा से वीडियो नहीं इसलिए मुझे वाइस ओवर करना पड़ा यह आपको बताने के लिए कि आपको समझ में ही नहीं आएगा कि यह कौन सी क्या जगे तो कर्वी चित्रकूट में मद्द प्रदेश में घूमने गया थे जीला सतना लगता है ननी दुनिया गयते मैं घूमा होगा तो यह भी मेरी दीदी की लड़की है यह भी वीडियो सूट कर लई है लोकेशन की क अच्छ में बहुत अच्छा लगा यहां का लोकेशन एक दम बस्त बताने सकते हैं और यह में गेट है आगया यह बस लाश्ट है गेट आगया बसने करने आले बस इतना ही घूमा होगा कौन-कौन आये हैं चित्रकूट कर भी घूमने अरोग धाम जिसे बोलते हैं अरोग तो यहां भी घूमना थी आटा यहां बहुत जब बन गए तो जादा हम नहीं घूम पाएं पस बाहर इसे आपको दिखा रहे हैं देखिए बाहर ही थोड़ा पानी भरा है तलाब जैसा तो बाहर से ही आपको एक फोड़ा से दिखा पाएं, फूरा नहीं घूम पाएं, वन्ना में बहुत ही जादा घूमती, सब लोग और अच्छा आपको दिखाते, बहुत अच्छा ची जगे थी, जहां हम नहीं जा पाएं, क्योंकि लेट हो गया था, और ये बंदर थे, मैं ड चोटा से लेलू थोड़ा सा, तो बतलो डर गई में दीदी के लड़का डरा दिया था, अब जा रहे हैं, थोड़ा दूसरी जगे, महां बहुत अच्छा लग रहा है, वहां लोग नहां रहे हैं, तो थोड़ा आपको दिखाने में जा रही हूं, आप बने रही हैं, आपक तो क्या होता है, तो देखिए यहां पर बहुत लोग नहा रहे हैं, यहां पर इतना अच्छा लग रहा है, इतनी गर्मी में मुझे लग रहा था, मैं भी जाँ तो नहा लोग इसमें बढ़ी है, बहुत अगर्मी लग रही थी, लेकिन यार कपड़े ने लाते कैसे नहाते बहुत सारे लोग यहां नहा रहा है, आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है, और गर्मी में तो हालत ही बिगड गई थी, देखिए पानी बढ़ा है रहा है, पानी तक नहीं यहां मिल रहा तो गर्मी है यार, बहुत पानी नहीं किसी को मिल पा रहा है, बहुत दि सीरो सूब कर पाई मैं ज्यादा नहीं सूटकर पाई पानी के पता लगाते हैं तो कि मेरी असे Mm पाउज मिलेगा कि नहीं अब देखते हैं पता लगाते जा रहे हैं कहीं मिलेगा कि नहीं तो एक जगे पाउज आखिर मिली ही गया पानी पीने के लिए तो दीदी लोग तो गई नहीं वहीं पर अड़के बैठ गई मुझी को भागना पड़ा यह देखिए फिर एक जगे मुझे पाउज मिल गया तो वहां पर मैंने पानी पिया एक पाउज पी पाई हो बाकि दीदी लोग के लिए मैं ले गई थी उनको फीने के लिए क्योंकि गर्मी बहुत ही जादा थी तो यह भी इसको भी प्यास लाई थी इसको भी एक पाउज दिया यह भी पानी पी अरे यार गर्मी को पूछे इस हालत में आज काल तो घूमने लायक ही नहीं है बहुत ही देखा थे पीछे मेरे बच्चे कड़े हैं यह लोग भी मतलब पानी पीने आ गये थी इनके पीछे मैं चली आई थी पानी पता लगाते लिए तो अब हम जा रहे हैं अतर्रा मैंने घूम लिया अचानक जाने बीच बीडियो नहीं शूट कर पाई जहां मन चलता था फोन को बहुत हैं तो यह हम प्रें में बैटे हैं आप कार्वे से हम जा रह आगे तो मैंने खिड़की से सूट की पहाडों की वीडियो आप देख सकते हैं अब मैं अतर्रा है अगर आपको मेरे चोटा सा ब्लॉग अच्छा लगा हो ब्यू का प्लीज लाइक कमेंट सेयर जरूर करिएगा और नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकन घंटी दवाना बिल्कुल भी मत भूल येगा क्यूंकि बस यहीं तक की वीडियो है मैं ऊच्छित कोśl को ता लेकिन अब मैं ट्रें में बैठी हूn आप जा रहे हो में अतर्राल दीदि लोगों है वार घंड़किरतन तीनो भाई उनकी मर्शी तो हमको निमंतर दिया गया तो हम चले गए इसमें कोई तो अके बाई वीडियो यहीं पर एंड करते हैं